Hello guys, welcome back to my channel. एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। आज का मेरा वीडियो अवेयरनेस पे रहेगा। आज का मेरा टॉपिक है Paralysis In Birds, पक्षियों में पक्षाघात के लक्षण या पक्षियों को लकवा कैसे होता है। यूट्यूब पर ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस Paralysis पे बनाए गए हैं और उनके ट्रीटमेंट पे बनाए गए हैं, पर आज का मेरा वीडियो अवेयरनेस पे इसलिए रहेगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको आपके पैरेट का कैसे ख्याल रखना है कि उनको आगे जाके Paralysis ना हो, इस पर वीडियो बना रही हूँ। अगर आप किसी भी डॉक्टर को पूछेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि Paralysis का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, कोई इलाज नहीं है। एक बार किसी को भी पैरालाइज हो जाए, चाहे वो इंसान हो या बर्ड्स हो, वो ठीक नहीं होता है। भले ही आप उसका इलाज करो या ना करो, Paralysis रहना है तो रह जाता है, या तो कभी-कभी किसी के विल पावर से, मतलब अगर वो पक्षी जीना चाहता है उसके विल पावर से या इंसानों के विल पावर से Paralysis ठीक हो सकता है, पर Paralysis का कोई पर्टिकुलर इलाज नहीं है, ट्रीटमेंट नहीं है। और जो भी यूट्यूबर्स ने ये वीडियो Paralysis पे बनाया है, ट्रीटमेंट पे बनाया है, तो मैं आप लोगों को ये अवेयरनेस देना चाहती हूँ कि वो जो भी मेडिसिन्स आपको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं या बता रहे हैं वो और कुछ नहीं है, वो हेल्थ सप्लीमेंट्स है या मल्टी विटामिन्स है। इसके अलावा Paralysis में और कुछ नहीं दिया जाता है क्योंकि उसका इलाज है ही नहीं। Paralysis के लिए पर्टिकुलर मेडिसिन्स नहीं बनाया गया है। क्योंकि Paralysis का कोई इलाज नहीं है, इसलिए आपको बहुत ख्याल रखना पड़ेगा अपने पैरेट का कि उसको आगे जाके फ्यूचर में कोई डेफिशिएंसी ना हो जिससे उसे Paralysis का अटैक आ सके। कैप्टिव बर्ड कम्प्लीटली आप पर डिपेंडेंट रहते हैं, मतलब आप उनको जब खाना देते हो, उनको जैसे खाना देते हो, जो देते हो वो वही खाते हैं। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप आपके पैरेट को पौष्टिक आहार दें ताकि उन्हें कोई चीज़ की डेफिशिएंसी ना हो।
एक बर्ड को Paralysis बहुत कारण से हो सकता है। उसका सबसे मेन कारण है डेफिशिएंसी, मतलब कोई चीज़ की कमी रहना, माल न्यूट्रिशन होना। पक्षियों में Paralysis अचानक हो जाता है, जिस वजह से आप समझ नहीं पाते हो कि ये क्यों हुआ है। अचानक पक्षियों का शरीर अकड़ जाता है और वो काम नहीं करता है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे एक Alexander parrot का पैर पैरालाइज होने के वजह से वो चल नहीं पा रहा है। ये मेरे एक सब्सक्राइबर का पैरेट है जो आज इस कंडीशन में है कि वो चल नहीं पा रहा है और वो ऐसे ही पड़ा रहता है पूरा दिन।
ये मेरे दूसरे सब्सक्राइबर का पैरेट है जिसे Paralysis होते ही विदिन कुछ मिनट वो मर गया, क्योंकि इसके पूरे बॉडी में Paralysis हुआ था, इस वजह से इसकी मौत इमीडिएटली हो गई, विदिन कुछ मिनट ये मर गया। पैरेट्स का बॉडी अगर पार्शियली पैरालाइज होता है, मतलब आधा बॉडी पैरालाइज होता है, तो उनके बचने के चांसेस है, पर अगर पूरा पैरालाइज होता है तो बर्ड इमीडिएटली मर जाता है फुल बॉडी पैरालाइज होने पर।
तो अब बात करते हैं कि ऐसा क्या करें जिससे आपके baby parrot को पैरालाइज ना हो। तो बात वहाँ से शुरू करते हैं जब आप एक baby parrot खरीदने के लिए जाते हैं।
आपको कुछ बातों का ख्याल रखना होगा जब आप एक baby parrot खरीदने जाएं। पहला तो ये कि आप एक ऐसी जगह से baby parrot खरीदिए जो एक रेप्यूटेड अच्छा पेट शॉप हो या ब्रीडर है। ऐसे करने से ये होगा कि वो एक अच्छा पैरेट आपको देगा, एक हेल्दी बर्ड आपको देगा। और अगर आप वहाँ जाकर बहुत सारे पैरेट देखेंगे तो आपको करना ये है कि आपको उसमें से सबसे एक्टिव, सबसे ज़्यादा होशियार दिखने वाला, हेल्दी दिखने वाला पैरेट उठाना है। चाहे baby parrot मेल हो या फीमेल हो, आपको एक हेल्दी एक्टिव पैरेट लेना है। ये वीडियो मैं इसलिए भी बना रही हूँ क्योंकि अभी सीज़न चल रहा है, दिसंबर से मार्च तक आपको baby parrot अवेलेबल हो जाएंगे। तो आप में से बहुत सारे लोग हैं जो baby parrot लेना चाहते हैं या चाह रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो यूज़फुल रहेगा। तो कुछ चीज़ों का ध्यान दीजिए, एक अच्छे ब्रीडर, अच्छे पेट शॉप से बर्ड खरीदिए और हेल्दी दिखने वाला बर्ड खरीदिए। अगर आपने एक अनहेल्दी बर्ड जो एक्टिव नहीं है ऐसा बर्ड लेके आए तो चांसेस ज़्यादा है कि उसे Paralysis हो।
अब आप सोचेंगे एक baby parrot माल न्यूट्रिशन कैसे पैदा होता है, तो इसका रीज़न ये है कि ये जो, अ, ब्रीडिंग सीज़न है इस टाइम पर बहुत सारे ब्रीडर्स क्या करते हैं, जब एक मादा अंडा देती है वो लोग वो अंडा निकाल देते हैं और उनका सेकेंड ब्रीडिंग शुरू करते हैं। तो मादा को पूरा पोषण नहीं मिलता है, खाने का टाइम नहीं मिलता है, उस दौरान उसका मेटिंग होता है और वो सेकेंड टाइम प्रेग्नेंट होती है, सेकेंड टाइम एग ले करती है। तो ऐसा प्रोसेस होता रहता है, इस वजह से जो अंडा वो देती है
वो अंडा अनहेल्दी रहता है और अनहेल्दी अंडे से जो चिक्स बाहर आते हैं वो भी अनहेल्दी रहते हैं और उनको माल न्यूट्रिशन होता है।
इस वीडियो में आप एक baby parrot देख सकते हैं। ये baby parrot ऑलरेडी बहुत वीक है और अनहेल्दी है, ये ऑलरेडी माल न्यूट्रिशन बेबी है। आप ये दो फोटो देखिए, इस फोटो में ये जो साइड वाला है जिसमें मैंने रिंग बनाया है ये माल न्यूट्रिशन पैरेट है और दूसरा वाला healthy Parrot है।
आपको एक हेल्दी बर्ड और एक अनहेल्दी बर्ड का डिफरेंस आसानी से समझ में आएगा, उसके लिए आपको डॉक्टर होने की ज़रूरत नहीं है। आप एक अनहेल्दी बर्ड का फेदर कंडीशन देख के समझ सकते हैं कि वो अनहेल्दी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा उनको फेदर पे इफ़ेक्ट करता है अगर एक बर्ड अनहेल्दी हो तो। फिर दूसरा, आप उनका पैर देख के समझ सकते हैं कि बर्ड हेल्दी है या नहीं है। उनका पैर टेढ़ा रहेगा, सीधा नहीं रहेगा, पंजा टेढ़ा रहेगा। और आप ऐसे पैरेट को अगर ध्यान से देखेंगे, स्पेशली जब वो खाना खा रहा होता है, तब आप ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा कि वो बहुत ही सुस्त है और बहुत ही धीरे से खाना खा रहा है। जबकि एक healthy Parrot खाना देखकर एक्साइटेड होता है और अच्छे से खाता है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि रियो बनाना किस तरह से खा रहा है। रियो एक हेल्दी एक्टिव बर्ड है और इसका फेदर कंडीशन भी बहुत अच्छा है और ब्राइट और शाइनी इसके फेदर्स है। ये एक निशानी है कि ये एक हेल्दी एक्टिव बर्ड है। एक अनहेल्दी माल न्यूट्रिशन बर्ड ना ठीक से खड़ा हो पाता है, ना ठीक से चल पाता है, उसमें ताकत नहीं होती है, वो बहुत ही सुस्त दिखता है और उसका फेदर कंडीशन भी अच्छा नहीं रहता है। उसके फेदर्स बहुत ही डल और ग्रेइश कलर के हो जाते हैं और ऐसे अनहेल्दी Parrots आगे जाके Paralysis के शिकार हो जाते हैं, उनको Paralysis हो जाता है। तो ये अवॉइड करने के लिए आपको सबसे पहले एक healthy Parrot को चुनना है, एक healthy Parrot लाना है। अब बात करते हैं उन Parrots का क्या जो आप ऑलरेडी घर ला चुके हैं। अभी आप ऑलरेडी एक अनहेल्दी पैरेट लाए हैं जिसे माल न्यूट्रिशन है, तो उस पैरेट का कैसे ख्याल रखना है। एक माल न्यूट्रिशन पैरेट या अनहेल्दी पैरेट को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम विंटर के सीज़न में होता है, मतलब सर्दियों के सीज़न में।
एक कमज़ोर पैरेट और एक माल न्यूट्रिशन पैरेट को आपकी एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होगी, ठीक उस तरह जिस तरह आप एक baby parrot का ख्याल रखते हैं।
वैसे ही आपको आपके अनहेल्दी, वीक, कमज़ोर पैरेट को हैंड फीडिंग कराना होगा, क्योंकि इससे आप श्योर रहेंगे कि वो प्रॉपरली खाना खा रहे हैं, क्योंकि विंटर में Paralysis होने के चांसेस ज़्यादा है। अपने कमज़ोर पैरेट के लिए अगर आपको हीटर लगाना पड़े तो हीटर लगाइए, बल्ब लगाना पड़े तो बल्ब लगाइए। ये सारे ऑप्शन आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल मिल जाएंगे, क्योंकि रात के टाइम सर्दी ज़्यादा पड़ती है, ठंड ज़्यादा रहती है, उस टाइम आप आपके बर्ड का केज कवर कर सकते हैं। कवर करने के लिए आप घर का सिंपल सा बेडशीट यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर ऑनलाइन भी बहुत ऑप्शंस हैं, आपको केज कवर मिल जाएंगे, आप वो खरीद सकते हैं अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, या तो घर का कॉटन का बेडशीट्स आप यूज़ कर सकते हैं।
ज़्यादातर पैरट्स को Paralysis विंटर में होता है, मतलब सर्दियों के सीज़न में, और इसका मेन कारण है विटामिन डी का डेफिशिएंसी।
2001 में एक रिसर्च किया गया था जिसमें पाया गया है कि ज़्यादातर पैरालाइज कैप्टिव बर्ड को होता है और उन्हीं को विटामिन डी की डेफिशिएंसी भी होती है। उसका मेन कारण ये है कि कैप्टिव बर्ड ज़्यादातर टाइम घर के अंदर बिताते हैं और सूर्य की किरण उन पर कम पड़ती है।
तो मेरा आपको ये एडवाइस है कि चाहे विंटर हो, रेनी सीज़न हो या समर हो, आपके पैरेट को ज़रूर सन बाथ दीजिए, डेली दीजिए। सिर्फ आपको इस बात का ख्याल रखना है, गर्मियों के सीज़न में आपको उन्हें सन बाथ सुबह सुबह देना होगा जब धूप हल्की हो, क्योंकि गर्मियों के सीज़न में उन्हें सन स्ट्रोक होने का चांस है। तो गर्मियों के सीज़न में उन्हें सुबह की धूप दीजिए, जैसे साढ़े छः सात बजे का टाइम होता है उस टाइम पे धूप दीजिए। और सर्दियों के मौसम में या बरसात के मौसम में एटलीस्ट आधे घंटे के लिए उन्हें सन बाथ देना है, क्योंकि मौसम ठंडा रहता है तभी, तो उनको एटलीस्ट थर्टी मिनट तक सन बाथ दीजिए। सुबह सात बजे से लेके सुबह नौ बजे तक, इसके बीच में आप कभी भी उन्हें सन बाथ दे सकते हैं सर्दियों में। बट गर्मियों के सीज़न में उन्हें सुबह सुबह की धूप दीजिए पाँच से दस मिनट। पर कोई भी सीज़न हो, सन बाथ बहुत ज़रूरी है पैरेट के अच्छे हेल्थ के लिए, उनके बोन के लिए, फेदर के लिए, सारी चीज़ों के लिए विटामिन डी उनको लगता है। तो आप उन्हें, ये नेचुरल चीज़ है, आपको ये ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, इसमें पैसे डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ा सा टाइम निकाल कर उन्हें सन बाथ देना है।
फिर एक healthy Parrot के लिए दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है, यानी कि महत्वपूर्ण चीज़ है, वो है खाना, उनका डाइट, वो क्या खा रहे हैं ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है उनके अच्छे हेल्थ के लिए। पैरेट्स का 80% डाइट वेजिटेबल्स यानी कि सब्जियां होनी चाहिए। सब्जियां महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वे पोटेशियम, आहार फाइबर, फोलेट यानी कि फॉलिक एसिड, विटामिन ए और विटामिन सी सहित कई और पौष्टिक तत्वों से भरे हुए हैं।
इस कारण जो पैरेट्स वेजिटेबल्स ज़्यादा खाते हैं वो ज़्यादा हेल्दी रहते हैं और लंबी ज़िंदगी जीते हैं। हेल्दी डाइट खाने वाले पैरेट्स को Paralysis भी नहीं होता है। इन बातों का अगर आपने ख्याल रखा तो कभी भी आपके पैरेट को कोई बीमारी नहीं होगी, Paralysis भी नहीं होगा अगर वो प्रॉपर पौष्टिक आहार खाए तो।
आज का मेरा ये वीडियो मैं Tutu को डेडिकेट करती हूँ। Tutu वही पैरेट है
जो अभी इस वीडियो में है। क्योंकि Tutu की मौत Paralysis होने की वजह से हुई, इस वजह से मैंने डिसाइड किया कि मैं Paralysis पे एक वीडियो बनाऊंगी। और मैं आश्रया जी को thank you बोलना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे Tutu के सारे वीडियोस और फ़ोटोज़ भेज के दिए ताकि मैं ये वीडियो बना सकूँ। ये वीडियो Tutu के मरने के एक दिन पहले का है, जिसमें ये नॉर्मल दिख रहा है आपको, पर इसमें अभी Paralysis के अटैक आने वाला है। जिस दिन उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया था तभी इस हालत में था ये पैरट और उन्हें लग रहा था कि कुछ प्रॉब्लम है। तो जब उन्होंने मुझे ये वीडियो भेजा तो मैंने कहा कि शायद इसे Paralysis हो सकता है, मुझे ये माल न्यूट्रिशन लग रहा है। और कुछ चीज़ें मैंने आश्रया जी को करने के लिए बोला था, पर वो स्टार्ट करने से पहले ही Tutu नेक्स्ट डे मर गया, सुबह उसकी मौत हो गई। Tutu के experience के वजह से मैंने सोचा मैं भी एक Paralysis पे वीडियो बनाऊंगी ताकि सब लोगों को अवेयरनेस मिले कि पैरट का कैसे ख्याल रखना है और कैसा पैरट चुन के लाना है, ताकि आपको माल न्यूट्रिशन पैरट ना मिले, एक healthy Parrot को आप घर लाओ और वो अच्छी हेल्दी ज़िंदगी जिए। अगर Paralysis के बारे में आप में से किसी को भी कुछ डाउट हो, कुछ पूछना हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगी। और अगर आपका पैरट ऑलरेडी माल न्यूट्रिशन है और अगर ये बात आपको पता है कि आपका पैरट हेल्दी नहीं है तो प्लीज़ मुझे जल्दी कांटेक्ट कीजिए। जब तक पैरट ज़िंदा है हम बचा सकते हैं, एक बार वो मर जाए हम कुछ नहीं कर पाएंगे। इसलिए मुझे जल्दी कांटेक्ट कीजिए ताकि अगर आपके पैरट को कोई सप्लीमेंट की ज़रूरत है तो मैं आपको एडवाइस करूंगी क्या देना है, कौन सा देना है, कब देना है, उस हिसाब से हम प्लान करेंगे। इसलिए मुझे जल्दी कांटेक्ट कीजिए। ओके गाइस, तो Paralysis पे मेरा वीडियो यहीं तक रहेगा। Thank you, thank you for watching my video.